Hello friend, welcome to my channel. आस्तीन डिजाइन बनाने के लिए हमने साढ़े ग्यारह इंच लंबा एक कपड़ा लिया है। कपड़े की चौड़ाई हमने सात इंच दो पॉइंट ली है। कपड़े पे हमें तिरछी में एक एक इंच की चौड़ाई नापकर ऐसे लाइन अप कर लेना है। एक बात और फ्रेंड, कपड़े के पीछे हमने इस्त्री के सहायता से बकरम को चिपकाया है। जिस शेप में हमने कपड़े के ऊपर लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हम एक पतला सा सिल्वर कलर का लेस लेंगे और सारे लाइन के ऊपर ऐसे लेस को लगाते हुए सिलाई कर लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हमें डिज़ाइन को बीच में से ऐसे फोल्ड करना है और इसे दो भागों में कट कर लेना है। इस तरीके से हमने डिज़ाइन को दो भागों में कट कर लिया है। अब हम दो इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को दोनों साइड से फोल्ड करके हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, सीधी सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें इस चौड़ी पट्टी की कटिंग करनी है। कटिंग करने के लिए हम ढाई इंच की लंबाई नापेंगे और यहाँ से चौड़ी पट्टी को कट कर लेंगे। सेम साइज का हमें ऐसी ढेर सारी चौड़ी पट्टी की कटिंग कर लेनी है। अब ये देखिए, फिंगर की मदद से हम चौड़ी पट्टी में ऐसे चूनट बनाएंगे और धागे की मदद से चूनट को अच्छे से लॉक कर लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से सारी चौड़ी पट्टी में चूनट बनाते हुए हमें चूनट को धागे की मदद से लॉक कर लेना है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम एक लंबा सा कागज़ लेंगे। कागज़ की लंबाई हमने 12 इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने 2 इंच ली है। कागज़ के ऊपर हमें चूनट वाले चौड़ी पट्टी को ऐसे लगाना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला देनी है। एक के बाद एक सारी चौड़ी पट्टी को ऐसे लगाते जाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। एक साइड में सारे डिज़ाइन के ऊपर हमने सिलाई चला ली है। अब हमें डिज़ाइन के दूसरे साइड में सिलाई चलानी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। डिज़ाइन को उल्टा करते हुए किनारे की साइड से हम एक्स्ट्रा डिज़ाइन की कटिंग कर लेंगे।
तो ये देखिए, एक्स्ट्रा डिज़ाइन की ऐसे हमने कटिंग कर ली है। अब हमें लेस वाले डिज़ाइन में इस डिज़ाइन को ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, लेस वाला हमने कपड़ा ले लिया है। इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे और ये देखिए, अच्छे से इसे ऐसे फोल्ड करने के बाद डिज़ाइन के किनारे की साइड में हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम धागे को कट करेंगे और डिज़ाइन को ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब हमें किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। यहाँ से धागे को कट करेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। डिज़ाइन के एक साइड में लेस वाले कपड़े को लगाने के बाद बिल्कुल इसी तरीके से डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी हम लेस वाले कपड़े को ज्वाइंट कर लेंगे। अब हम डिज़ाइन के लंबाई के बराबर आस्तीन का कपड़ा लेंगे। ये देखिए, आस्तीन की लंबाई डिज़ाइन की लंबाई के बराबर है और आस्तीन की चौड़ाई हमने एक साइड से छः इंच ली है। बीच में से हमें आस्तीन के कपड़े को दो भागों में कट कर लेना है। अब हमें आस्तीन के कपड़े को डिज़ाइन के किनारे की साइड में ऐसे लगाना है। एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे यहाँ से। अब हम धागे को कट करेंगे और कपड़े को सीधा करेंगे। तो ये देखिए, ऐसे हमने डिज़ाइन को आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट किया है। बिल्कुल इसी तरीके से डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी हमें आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लेना है। तो ये देखिए, दोनों साइड में आस्तीन के कपड़े को हमने ज्वाइंट कर लिया है। अब हम दो इंच चौड़ा एक लंबा सा बकरम कपड़े पे ऐसे चिपका लेंगे। अब हमें दोनों साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ डिज़ाइन में हमें इस कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करना है। ये देखिए, नीचे की तरफ ऐसे लगाकर इसे अच्छे से ऐसे फोल्ड करके एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। इस तरीके से डिज़ाइन की सिलाई करने के बाद अब हमें डिज़ाइन में मोती को लगाना है। तो ये रहा हमारा मोती। हमने बड़े साइज में वाइट कलर का मोती लिया है। इसे सुई धागा की मदद से चूनट वाले डिज़ाइन में ऐसे लगाएंगे। ये देखिए, बीच-बीच में हमें मोती को ऐसे लगाना है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नए डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
बिल्कुल इसी तरीके से सारे डिजाइन में मोती लगाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से हम धागे को अच्छे से लॉक कर लेंगे। धागे को अच्छे से लॉक करने के बाद अब हमें डिजाइन के पीछे की साइड से सारे कागज़ को अच्छे से निकाल देना है। कागज़ को निकालने के बाद ये देखिए फ्रेंड, हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चला है। आपको हमारी ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.